Hello hello and welcome to the channel. तो क्या हाल है बच्चों, मौज मस्ती चल रही है कि नहीं? आज हम इसी मौज मस्ती को कंटिन्यू करते हुए पढ़ने वाले हैं अपना ट्वेल्थ चैप्टर, जिसका नाम है forest our lifeline. बहुत ईजी कंप्लीट थ्योरी चैप्टर है। ऑलरेडी तगड़े तगड़े चैप्टर हमने पढ़ लिए हैं पहले ही, और आज का चैप्टर बहुत ईजी होने वाला है। एक कहानी के फॉर्म में पूरी ज्योग्राफी जितनी थी ना, सब इस science में घुसेड़ दी गई है। तो टेंशन आप लोगों को लेने की नहीं है। मैंने आप लोगों के लिए स्पेशल पीडीएफ बना दी है जहां पे सब कुछ, everything that is important is highlighted. तो फटाक से ले आओ अपनी एनसीईआरटी, ले लो हाथ में पेन या पेंसिल, और फटाक से जहां जहां मैं कहूं वहां वहां हाईलाइट करते जाना, सो that paper से पहले तुम फटाफट रिवाइज कर लो। चलो अब विदाउट एनी डिले करते हैं भैया आज का चैप्टर शुरू। तो चैप्टर की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं कि प्रोफेसर अहमद साहब की कहानी है, जो कि अपने कुछ, समझ रहे हो ना, पोतों और बच्चों के साथ घूमने जाते हैं जंगल में। उन्हें ये बताने, क्यों बताने जाते हैं, कहानी बताता हूँ। तीन चार बच्चे थे। अब उनके दादाजी मान लो प्रोफेसर अहमद हैं। अब ये क्या थे, ये शहर के एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन में गए। वहाँ जाके वहाँ से वापस आए तो उन्होंने बच्चों को बताया कि पता है क्या डिस्कशन चल रहा है, कि शहर में एक फैक्ट्री लगाने की सोची जा रही है, बट कुछ लोग इसके अगेंस्ट में हैं। तो बच्चे बोलते हैं अरे फैक्ट्री लगाना तो बहुत अच्छी बात है, इसके अगेंस्ट में क्यों होना? तो उनको समझाते हैं अच्छा तुम शायद कभी जंगल में गए नहीं हो, एक काम करते हैं चलो जंगल चलते हैं घूमने। तो अब वो लेके जाते हैं। अब this is because the forest serve as green lungs and water purifying systems in nature. तो जब बच्चों ने पूछा था प्रोफेसर साहब से कि सर इसको क्यों नहीं, हम जंगल क्यों नहीं काटें, तो उन्होंने ये लाइन बोली थी। क्या लाइन बोली थी कि जो जंगल है वो ग्रीन लंग्स का काम करता है और वाटर प्यूरिफाइंग सिस्टम का काम करता है नेचर में। अब बच्चों के ये बात ऊपर से निकल गई, जैसे शायद अभी तुम्हारे निकल गई होगी। तो प्रोफेसर साहब ने कहा चलो भाई बस्ता बांधो, कॉपी पेन लो और निकल पड़ते हैं। तो वो सब कहाँ निकल गए, विजिट टू forest. तो भाई एक संडे मॉर्निंग पे सब निकल गए वहाँ forest में। वहाँ पे उन्हें एक बच्चा मिला, टीपू नाम था, टीबू। अब ये टीबू वहीं गाँव में रहता था। तो उसने देखा अरे यार बच्चे हैं, वो बड़ा ऐसे शैतान सा बच्चा था, वो भी उनके साथ चल दिया। उसने वहाँ उनको बताया कि देखो ये जानवरों को छेड़खानी मत करना, ये पेल देंगे पकड़ के, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो अब, अब हम एक्चुअल टॉप चैप्टर में घुस रहे हैं। तो इस पूरी ट्रिप पे जो जो चीज़ें प्रोफेसर अहमद सिखाएंगे और हमें टीबू सिखाएगा, वो हमारे लिए क्वेश्चन आंसर वाला काम करेंगे, ठीक है। तो अपने दिमाग को खोल के रखना, फालतू कहानी हम नहीं पढ़ रहे होंगे, मेन मेन चीज़ पढ़ रहे होंगे। स्टार्टिंग में the different tree tops tree tops had formed green cover over the land, however the cover was not uniform. यहाँ फोटो देखो, ऊपर से देखोगे अगर जंगल को तो ऐसा लगेगा ही नहीं कि भैया आप इनके बीच में घूम लोगे, क्योंकि आपको सिर्फ हरा हरा दिखेगा। ये क्या है, ये ट्रीज के टॉप्स हैं जो आपको ऐसा लगता है कि पूरा ग्रीन लैंड है, समझ रहे हो। ये अनयूनिफॉर्म होता है, कुछ पेड़ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं। अब इसके हम डेप्थ में जाएंगे कि क्या छोटे क्या बड़े कैसे होता है, ठीक है। Professor Ahmed cautioned children that they should not go deep in the forest. Professor, अब जैसे जैसे वो अंदर गए जंगल में, टीबू भाई और प्रोफेसर भाई ने क्या समझाया कि भैया देखो जंगल के ज़्यादा अंदर मत जाना, क्योंकि वहाँ बहुत ही खतरनाक जानवर रहते हैं, और बाहर बाहर वाले एरिया में कैसे थोड़े लाइट जानवर रहते हैं, मतलब जो मंकी हो गया या फिर चिड़िया हो गई, इस टाइप के जानवर ना, गाय भैंस ये सब वैसे जानवर नहीं मिलेंगे, जैसे शेर चीता, ये सब डीप इनसाइड the jungle रहते हैं।
अब now they could see how the forest provides a home for many animals and plant. जैसे जैसे वो बच्चे अंदर गए उन्हें पहली चीज़ क्या देखने को मिली कि हाँ भाई कैसे ये जो जंगल है कई प्रकार के जानवरों एज वेल एज प्लांट्स को एक घर देता है। क्या देता है? घर देता है, है ना। तो इसीलिए सबसे पहली चीज़ हमारी आती है कि भाई कितने टाइप के ट्रीज होते हैं। तो टीबू ने उनको हेल्प करा कि कितने टाइप के ट्रीज जंगल में मिलते हैं, जिसमें कॉमन क्या है, शीशम का, अरे देखो साल, टीक, सेमल, शीशम, नीम का, पलाश का, फिग का ट्री, खैर, आंवला, बैम्बू, कच्चर, ये सारे वो कॉमन ट्रीज हैं जो हमें मिलते हैं। और ये फोटो देख लो क्योंकि फोटो से दिमाग में रहता है, ये नीम का ट्री है जो हमें आज भी रोड के आसपास मिल जाता है, ये शीशम का ट्री है, ये सेमल का ट्री है, ये बैम्बू का ट्री है, ठीक है। तो ये सारे जंगल में कॉमनली मिलते हैं। उसके अलावा प्रोफेसर अहमद ने ये भी समझाया कि कैसे ये जो ट्रीज़ हैं आप इन्हें डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। कुछ इनमें ट्रीज़ हैं, कुछ श्रब्स हैं जो थोड़े बड़े, मतलब ट्रीज़ और जो छोटे प्लांट के बीच की जो एज होती है ना, फिर हर्ब्स छोटे छोटे आ जाते हैं और फिर घास आ जाती है। तो हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। और यहीं पे आपका एक क्वेश्चन बन गया कि differentiate between trees, shrubs, herbs, grasses. क्या होता है? ग्रासेस सबसे छोटी होती हैं, हर्ब्स उससे बड़े होते हैं, श्रब्स उससे बड़े होते हैं, सबसे बड़े क्या होते हैं? ट्रीज होते हैं। बहुत ही बढ़िया, शानदार। उसके अलावा और भी तरह के प्लांट्स हमें देखने को मिलते हैं जिसमें दो कॉमन है, क्रीपर्स और क्लाइंबर्स। क्रीपर क्लाइंबर क्या होते हैं? क्रीपर वो होते हैं जो पूरी ज़मीन को घेर लेते हैं। ये क्या है? बेल कहते हैं इनको हिंदी में। ये पूरी ज़मीन को घेर लेते हैं। और क्लाइंबर्स क्या? जो दूसरे प्लांट का हेल्प लेके ऊपर चढ़ जाते हैं। The sun was barely visible through the leaves of the trees, making it quite dark inside the forest. एक चीज़ और नोटिस करी कि भाई वहाँ पे इतना घना था वो जंगल कि जो सनलाइट थी वो ही मुश्किल से पहुँच पा रही थी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब नेचर, अब देखो आगे ये था कि आप लिस्ट प्रिपेयर करो कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको forest से मिलती होंगी। तो forest में है क्या? लकड़ी है, एनिमल्स हैं, जानवर हैं, तो उनकी वजह से हमें क्या-क्या मिलता है? वुडन की चीज़ें मिलती हैं, गम, गम पता है ना, रेजिन, सीलिन वैक्स, हनी, ये सारी चीज़ें वो हैं जो हमें जंगल से मिलती हैं। Nature trees produce enough seeds. The forest floor provides favorable condition to them, germinate and develop into seedling and sapling. अब ये आंसर क्या है ये समझ लो पहले, तब समझ में आएगा क्या है क्वेश्चन, क्या है। सवाल ये है कि जो एक बच्चा गया था उसने पूछा, शीला भाई, शीला ने पूछा कि इन पेड़ों को इस जंगल में किसने लगाया। क्या सवाल है आपका भी तो हो सकता है ना कि भाई ये पेड़ लगाए किसने थे। तो भाई नेचर का खुद का सिस्टम है कि नेचर खुद इतने सीड्स प्रोड्यूस करता है, forest पे वो पहुँच जाते हैं, वहाँ उन्हें फेवरेबल कंडीशंस मिलती हैं, तब वो जर्मिनेट कर जाते हैं और डेवलप किस में कर जाते हैं, सीडलिंग और सैपलिंग। सीडलिंग मतलब सीड से जब प्लांट निकलता है, सैपलिंग मतलब जब ज़मीन से वो प्लांट बाहर निकल जाता है।
उनमें से ग्रो अप होके ट्रीज बन जाते हैं। He added that branchy part of a tree above the stem is known as the crown of the tree. क्या होता है क्राउन? मतलब देखो ये तो स्टेम है लकड़ी का, इसके ऊपर ये ट्री कैसा दिखता है, इसकी शेप कैसी है, ये गोल है, लंबा है, तिकोना है, इसको कहते हैं क्राउन ऑफ अ ट्री, यानी कि ट्री का ऊपर से शेप कैसा है, ठीक है। हर ट्री का अपना अलग अलग शेप होता है, ऊपर से अलग अलग क्राउन होता है। उसके अलावा प्रोफेसर अहमद जो हैं वो ये भी समझाते हैं to look up and observe how the branches of tall tree looks like a roof over the other plant in that forest. He told them that this is called the canopy. होता क्या है, प्लांट्स अक्सर, अभी हमने बात करी थी कि जंगल में सनलाइट नहीं आती है, तो होता क्या है, बड़े-बड़े जो प्लांट है, बड़े-बड़े ट्रीज हैं, ये इतने फैले होते हैं कि इनकी वजह से आपस में इतने जुड़ जाते हैं दो ट्री के बीच में सनलाइट नहीं जा पाती, और इस तरीके का जब छत जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है तो उसे कहा जाता है कैनोपी। कई बार आप रोड से ट्रैवल करते हो, तुमने देखा होगा ना, दो तरफ ट्री होते हैं, तो वो दोनों ट्री आपस में जब जुड़ जाते हैं तो एक ऐसा गेट जैसा बन जाता है, इसे कहते हैं कैनोपी, ठीक है। अब Professor Ahmed pointed out that the trees had crowns of different types and sizes. These had created different horizontal layers in the forest. अब क्योंकि हर ट्री की अपनी क्राउन की डिफरेंस है, कोई लंबा है, कोई छोटा है, कोई मोटा है, जिसकी वजह से पूरे जंगल का जो शेप है वो अनइवन होता है। कभी भी आप देखोगे ऐसा नहीं होगा सारे पेड़ एक बराबर के होंगे, कुछ होंगे, फिर अलग शेप आ जाएगा, फिर अलग शेप आ जाएगा, है ना। चलो ये देख सकते हो आप कैसे फोटो दिख रहा है कि कैनोपी किसे कहते हैं, जब जंगल से पूरी छत बन जाती है। आप, अगर आप यहाँ खड़े हो गए आपको कुछ दिखेगा? कुछ नहीं दिखेगा, कैनोपी बन गई ना। What is under storey? आप ध्यान से देखो, ये टॉप के पेड़ हैं, इनके बीच में भी छोटे छोटे पेड़ हैं, तो this is called under storey. Would we see similar kind of trees in every forest? बूझो, बूझो भाई ने क्या पूछा कि क्या हमें सारे जंगल में यही तरीके के पेड़ दिखेंगे? तो प्रोफेसर ने समझाया नहीं, क्योंकि ये डिपेंड करता है क्लाइमेटिक कंडीशंस पे कि वहाँ पे किस प्रकार के किस टाइप के ट्रीज देखने को मिलेंगे और प्लांट्स देखने को मिलेंगे। और ये सेम चीज़ एनिमल पे भी डिपेंड करती है, आप जिस टाइप के क्लाइमेटिक कंडीशंस में हो वहीं के आपको एनिमल्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, समझ में आया? बहुत बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं। पहेली ने पूछा there are so many trees here, also there are so many, there are many forest like this, what difference will it make if we cut some trees for a factory? अब पहेली का क्वेश्चन जेन्युइन है यार, देखो इतने जंगल हैं, इतने पेड़ हैं, चार पेड़ काट देंगे तो क्या हो जाएगा? तो अब समझते हैं क्या होता है। प्रोफेसर अहमद ने समझाया, you have read about autotrophs, heterotrophs and saprotrophs. हमने देखो छठी क्लास में पढ़ लिया था कि ऑटोट्रॉप्स क्या होते हैं, जो अपना खाना खुद बनाते हैं फोटोसिंथेसिस से। हेटेरोट्रॉप्स क्या होते हैं, जो अपने खाने के लिए दूसरों पर डिपेंड होते हैं, और इनके बीच में आते हैं सेप्रोट्रॉप्स। अब you have learned how green plant produce food. अब आपने ये तो समझ लिया कि कैसे ग्रीन प्लांट्स जो हैं वो अपना खाना खुद बनाते हैं।
All animals whether herbivores और carnivores depend ultimately on plants for food. देखो सोचने वाली बात है, चाहे एक कार्निवोर की बात करें, एक ऐसा जानवर जो मांस खाता है, चाहे एक हर्बीवोर, एक ऐसा जानवर जो प्लांट खाता है। तो प्लांट खाने वाला जानवर तो प्लांट डायरेक्टली खा रहा है, खाना बनता है। कार्निवोर्स तभी कुछ खाएगा जब हर्बीवोर्स जो है वो खाएंगे और उनको कार्निवोर्स खाएंगे। तो अल्टीमेटली सब कुछ किस पे डिपेंड हो रहा है? फूड के लिए प्लांट्स पे, right. So organisms which feed on plants often get eaten by other organism, जो मैंने अभी बात समझाई आपको। एग्जाम्पल के लिए घास को कौन खाता है? इन कीड़े मकोड़े खाते हैं। जिस फिर कीड़े मकोड़ों को कौन खाता है? फ्रॉग खाता है। इस फ्रॉग को सांप खा लेता है और इस सांप को कोई भी शेर, चीता, कोई भी खा सकता है। तो ये पूरी क्या है, इसे कहते हैं हम फूड चेन का बन जाना। इस स्नेक को फिर ईगल खा जाता है। अब इस many food chain can be found in the forest. इसी forest में ना कई फूड चेन साथ में चल रही होती हैं, हज़ारों, है ना। और ये सारी फूड चेन्स कैसी हैं? लिंक्ड हैं। तो अगर हम क्या करेंगे, हम इनमें से चार पांच ट्रीज को काटेंगे तो ये फूड चेन डिस्टर्ब होने लगेंगी। और जैसे जैसे ये डिस्टर्ब होंगी, ऐसा नहीं कह सकते कि सिर्फ एक जंगल पे इफेक्ट आएगा, ये पूरे एटमॉस्फेयर पे अफेक्ट शो करेगा। आया समझ में? तो देखो ये कैसे इतने अच्छे तरीके से दिखाया है कि कैसे एक जंगल में कितना कुछ है। ये प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस चल रहा है, यहाँ से ये कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर ले रहे हैं, ऑक्सीजन को बाहर दे रहे हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सॉइल की बात करें तो एक तरफ वाटर है, एक तरफ न्यूट्रिएंट्स हैं। डीकम्पोजर्स क्या करते हैं, कोई भी जानवर मर जाता है वो ऑटोमेटिक सॉइल के अंदर डिकम्पोज हो जाता है। तो ये पूरा एक क्या है, एक सिस्टम बना हुआ है जिसको अगर हम खराब कर देंगे, अगर हम प्लांट्स को कंटिन्यूसली काटेंगे तो। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब Professor Ahmed explain that apart from these animals which are easily seen, there are several organisms and micro organisms that live in the soil. अब हो क्या रहा था, उन्होंने एक ऐसी पत्ता उठा के देखा तो उस पर छोटे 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 कीड़े थे। तो बच्चे बोले अरे ये तो बड़े छोटे कीड़े हैं। तो प्रोफेसर ने समझाया कि ये तो वो कीड़े हैं जो तुम देख सकते हो, इसके अलावा भी बहुत से ऐसे ऑर्गेनिजम्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि सॉइल के अंदर रहते हैं या सॉइल में रहते हैं और जो हम देख नहीं सकते ना। पहेली ने पूछ सोचा कि मशरूम और ऐसे अदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या खाते होंगे। प्रोफेसर ने समझाया कि ये क्या करते हैं, डेड प्लांट्स और एनिमल के टिश्यूज़ को कन्वर्ट करते हैं इनटू ह्यूमस। क्या बोला मैंने? डेड प्लांट्स और जो डेड एनिमल्स हैं इनके टिश्यूज़ को कन्वर्ट करते हैं इनटू ह्यूमस, और इस ह्यूमस को ये खाते हैं। ये ह्यूमस इनका डायरेक्ट खाना है। और ये ह्यूमस अगर आपको बताऊं मैं, ये वही चीज़ है जो कि हमारे लिए खाद का काम करती है ना। इसी ह्यूमस को हम यूज़ करके प्लांट्स को बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, ग्रोथ दे पाते हैं। देखो, the microorganisms which convert the dead plants and animals to humus are known as decomposers. इन्हें क्या कहा जाता है? डीकम्पोजर्स कहा जाता है। अब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं जंगल में। सोच के देखो, अगर हर प्लांट की डेथ हो रही है, हर जंगल में कोई भी चीज़ मर रही है, अगर वो जाए ना, गायब ही ना हो, जंगल भर जाएगा, सड़ जाएगा, कीड़े पड़ जाएंगे, बट वो गायब हो जाते हैं कुछ ही दिनों में। तो ये भी इनका अपना एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, जिसकी वजह से पूरे फ्लोर पे, ज़मीन, पूरी ज़मीन पे जंगल की ह्यूमस होता है। कभी आप जंगल में जाके देखोगे आपको दिखेगा कि वहाँ का लैंड जो है ना सख्त नहीं है, सॉफ्ट है। कैसा होगा? सॉफ्ट, ऐसा लगेगा कारपेट पे चल रहे हो जैसे वैसा। वो क्यों होता है? क्योंकि पूरी जो लेयर है वो ह्यूमस की बन जाती है। इसी वजह से जंगल में आप कुछ भी उगाओ वो बहुत जल्दी उग जाएगा, इतने ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स हैं। समझ में आया? चलो बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं कि प्रोफेसर साहब, भाई किसी बच्चे को याद आया प्रोफेसर साहब आपने अभी तक ये तो बताया नहीं कि लंग्स क्यों कहते हैं। तो तब प्रोफेसर ने समझाया कि देखो प्लांट्स जो हैं वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं, और इस प्रोसेस में, किस प्रोसेस में, फोटोसिंथेसिस, वो तुम्हें पता है। अब जो प्लांट्स हैं हेल्प करते हैं ऑक्सीजन प्रोवाइड करने में एनिमल्स के। भाई इंसान, हम इंसान हैं ना, अगर हमें ऑक्सीजन ही नहीं मिले सोचो तो तुम क्या करोगे, है ना, तो तुम रह नहीं पाओगे। तो ये जो ऑक्सीजन है ये हमें कहाँ से मिल पाती है? ये मिल पाती है प्लांट से। और हम क्या रिलीज कर रहे हैं लगातार? हम कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहे हैं, जो कि बहुत ही बकवास है, बहुत घटिया चीज़ है ना। तो ये जो फिल्ट्रेशन है, ये कैसा फिल्ट्रेशन? कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं, बदले में अच्छी अच्छी ऑक्सीजन दे रहे हैं। ये फिल्ट्रेशन जो हमारी बॉडी के अंदर कौन करता है? लंग्स करते हैं। और नेचर में कौन करता है? वेरी गुड, लंग्स करते हैं। हो गया ना आंसर क्लियर? चलो, तो ये बैलेंस जो है ऑक्सीजन और CO2 का बनाए रखता है एटमॉस्फेयर में, इसीलिए इनको लंग्स कहा जाता है। If there were fewer trees how will the water cycle be affected? क्या पूछा किसी बच्चे ने कि उसने छठी क्लास में वाटर साइकिल पढ़ा था, अब वो ये पूछ रहा है कि अगर ट्रीज कम होंगे तो वाटर साइकिल पे क्या असर पड़ेगा। तो टीबू ने समझाया कि forest सिर्फ ऐसा नहीं है यार कि प्लांट्स और एनिमल्स का घर है, कई लोग एक्चुअल कम्युनिटीज़ जंगल में रहती हैं जो कि यहाँ के अलग अलग ट्राइब्स को बिलोंग करती हैं। इनके अब ये मोस्टली हर चीज़ के लिए forest पे डिपेंडेंट हैं, फूड के लिए, शेल्टर, वाटर, मेडिसिन, सब के लिए। इनफैक्ट इनके अपनी ट्रेडिशंस है और ये बहुत सालों से एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इसीलिए अगर हम कोई भी प्लांट या पेड़ काटेंगे तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम वाटर साइकिल या इसको इफेक्ट कर रहे हैं, हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पूरी कम्युनिटी को इफेक्ट कर रहे हैं। The animal also disperse the seed of certain plants and help the forest to grow and regenerate. अब कई बार सोचने की बात यह है कि इतना प्लांट जंगल बढ़ कैसे जाता है, सीड्स आगे पैसे पीछे कैसे जाते हैं। तो एक्चुअली नेचर का ये बड़ा खतरनाक सिस्टम है कि जो सीड्स का डिस्पर्जन है, यानी कि जो सीड्स का इधर से उधर जाना है, वो बहुत ही ईजी बना बना हुआ है। आप कई बार जंगल में या कहीं झाड़ियों में ऐसे घूमोगे ना तो आप देखोगे आपके कपड़ों पे सीड चिपक गए। तो क्या सिस्टम है, कितना गजब सिस्टम है ना। वो इतनी जल्दी वो जानवरों पे चिपक जाता है, जानवर आगे पीछे जाते हैं और इस तरीके से पूरे में सीड्स फैल जाते हैं और आपका जंगल बड़ा हो जाता है। तो by harbouring greater variety of plants the forest provides greater opportunities for food and habitat for the herbivores, right? Larger number of herbivores means increased availability of food. और जितने ज़्यादा हर्बीवोर्स होंगे उतनी ज़्यादा फूड ज़्यादा होगा, फूड ज़्यादा होगा तो वहाँ पे कौन ज़्यादा आएंगे, वहाँ पे कार्निवोर्स भी ज़्यादा आएंगे जो जानवरों को खाते हैं।
अब ये जो वाइड वेराइटी ऑफ एनिमल है ये forest को हेल्प करेगी रीजनरेट होने में और बड़ा forest होने में और ग्रो करने में। डीकम्पोजर्स जो होंगे हेल्प करेंगे इस मेंटेन सप्लाई को मेंटेन रखने में, ताकि जो मर रहा है उसको हटाया जा सके। तो therefore forest is a dynamic living entity. क्या बोला जाएगा? Forest is a dynamic living entity. Dynamic मतलब जो रियल टाइम पे काम करता है। डायनामिक लिविंग मतलब जैसे एक इंसान लिविंग है, जैसे एक प्लांट लिविंग है, जैसे एक ट्री लिविंग है ना, सिमिलरली forest अपने आप में एक लिविंग एंटिटी है, जिसको अगर आप डिस्टर्ब करोगे तो वो पूरा forest मर जाएगा। समझ लो, आप ऐसा नहीं सोच सकते कि आप ट्रीज काट दो पर प्लांट वहीं रहेंगे, मतलब ट्रीज काट दो पर जानवर वहीं रहेंगे। जानवर कभी वहाँ एग्जिस्ट नहीं करेंगे अगर वहाँ पे ट्रीज या कुछ भी नहीं होगा ना। और अगर आप जानवर हटा दो तो भी ट्रीज मर जाएंगे। तो ये पूरा एक सिस्टम है। अब professor Ahmed told him that the forest also, अब हाँ एक चीज़ सोचो, वहाँ रास्ते में ये वापस आ रहे थे और हो गई बारिश। अब बारिश हुई, जान ये जो घूम रहे थे जंगल में भीगे ही नहीं, क्यों? पानी नहीं आया नीचे। तो उसके बाद बट एक घंटे बाद इन्होंने देखा कि पानी नीचे नहीं आया डायरेक्टली, बट जो फर्श है मतलब पूरा लैंड है वो वेट हो गया है, सॉफ्ट हो गया है। तो बच्चे बोलते हैं अभी तक तो हमारे, हम शहर में होते तो बाढ़ आ जाती, मतलब इतनी भीड़, इतना पानी भर जाता, यहाँ तो पानी नहीं भरा। तो उन्होंने ये समझाया कि forest जो है एक नेचुरल एब्जॉर्बर की तरह भी काम करता है रेन वाटर का। यहाँ से डायरेक्टली पानी बहुत ही जल्दी कहाँ पहुँच जाता है? सीधे ग्राउंड वाटर में। Forest not only help in controlling floods but also help maintain the flow of water in the streams so that we get a steady supply of water. Very important चीज़ क्या, forest आप सोचो फ्लड को आने से भी रोकता है। अगर कभी बाढ़ आ रही है ना जंगल में से, जब वो बाढ़ होके जाएगी तो 99% चांस है कि वो वहीं के वहीं या तो पानी सारा सोख लेगी या प्लांट्स इतनी जंग इतने पेड़ हैं वो उस पानी को रोक लेंगे, सॉइल कभी बहेगी नहीं, इतनी टाइट कसी रहेगी, तो सॉइल इरोजन को रोकते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर ट्रीज नहीं होते तो रेन जो है डायरेक्टली ग्राउंड को हिट करेगी, पानी आ जाएगा, बाढ़ आ जाएगी, सॉइल डैमेज हो जाएगी डायरेक्टली। और जो रूट्स हैं ट्रीज के ये सॉइल को बांधे रखते हैं, अगर ये नहीं होंगे तो सॉइल जो है बह जाएगी। समझ में आया? उसके अलावा ये जो शोर है ना, आपको पता है नॉइस पॉल्यूशन भी बहुत कम होता है forest में, क्योंकि forest जो है नॉइस को भी एब्जॉर्ब कर लेता है, तो नॉइस पॉल्यूशन भी कम होता है। उसके अलावा अब लास्ट में चैप्टर खत्म हो गया है, बच लास्ट में प्रोफेसर साहब ने बच्चों से बस ये पूछा कि बताओ अब आपने क्या सीखा, सब लिख के बताओ। तो बच्चों ने लिखा जो forest है वो हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, वो सॉइल को प्रोटेक्ट करते हैं, हैबिटेट को प्रोवाइड करते हैं, लार्ज नंबर ऑफ एनिमल्स और प्लांट्स को, वो हमें अच्छी रेनफॉल लाने में हेल्प करते हैं नेबरिंग एरियाज में, एक सोर्स है मेडिसिनल प्लांट्स के, टिम्बर के और कई यूजफुल प्रोडक्ट्स के। तो हमें एट द एंड प्रोडक्ट किसको, forest को बचाना चाहिए। और लास्ट में ये डायग्राम है जिसमें आपको पता चलता है कि forest नहीं होगा तो क्या होगा। सबसे पहले अगर forest डिसअपेयर हो जाएंगे तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है एयर में वो बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। उसके बढ़ने की वजह से क्या होगा, टेम्परेचर बहुत बढ़ जाएगा। ट्रीज नहीं होंगे तो एनिमल और जो शेल्टर हैं प्लांट्स वालांट्स वो सब गायब हो जाएंगे।
अब ट्रीज के एब्सेंस में जो सॉइल है वो पानी रोकेगी नहीं, तो लगातार भाई बाढ़ वाड़ ये सब चीज़ें आने लग जाएंगी, देखो पानी बह जाएगा। और चौथी बात, deforestation will endanger our life and environment, think what we can do to preserve our forest. तो अगर ये सब नहीं होगा तो हमारी लाइफ एट the end खतरे में आ जाएगी। तो इसी के साथ दोस्तों चैप्टर हो गया है समाप्त। अगर आपको ये वीडियो लगी हो मज़ेदार तो क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो फटाक से, वीडियो कर दो लाइक, एंड अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।